दोस्तों, आज इस video में मैं आप लोगों को LT panel का Controlling Connection के बारे में बताऊंगा और LT panel में आपका क्या-क्या प्रॉब्लम आता है उसके बारे में भी बताऊंगा और आपका इंटरव्यू में किस टाइप का क्वेश्चन पूछता है उसके बारे में भी बताऊंगा। LT मतलब हम लोगों का लॉन्ग ट्रैवल होता है। सबसे पहले सिंबल के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों, जो हम लोगों का कंट्रोलिंग पैनल रहता है, कंट्रोलिंग पैनल में आपका एक एमसीबी रहता है। एमसीबी का सिंबल इस टाइप का दिया हुआ रहता है और एमसीबी को हम लोग डीपी एमसीबी बोलते हैं और ज़्यादातर क्रेन में आपका छः एम्पियर का एमसीबी लगा हुआ रहता है। ये हमारा मास्टर कंट्रोलर का सिंबल है, रिवर्स साइड का। ये फॉरवर्ड साइड का मास्टर कंट्रोलर का सिंबल है। और जो आपका LT में दो मोटर रहता है, LT में दो मोटर में दोनों मोटर में आपका ब्रेक थायरिस्टर लगा हुआ रहता है, उसके लिए भी एक पावर कॉन्ट्रैक्टर रहता है। तो ये हमारा जो ब्रेक थायरिस्टर है, ब्रेक थायरिस्टर के लिए मास्टर कंट्रोल में किट रहता है, तो ये मास्टर कंट्रोल का किट का सिंबल है। दोस्तों, पीछे वाला जो भी video बनाया हूँ उसमें इसका कनेक्शन मैं आप लोगों को नहीं बताया हूँ, इसीलिए आज इस video में मैं आपको इसका भी कनेक्शन पूरा डिटेल्स में बता दे रहा हूँ। यह हमारा रेजिस्टेंस वन का सिंबल है दोस्तों, और यह हमारा रेजिस्टेंस टू का है, यह हमारा रेजिस्टेंस थ्री का है। तो दोस्तों, कोई कोई क्रेन में आपका तीन रेजिस्टेंस रहता है, कोई कोई क्रेन में आपका चार भी रहता है, कोई क्रेन में आपका पाँच भी रहता है। जो स्टैंडर्ड कंपनी का क्रेन है डब्ल्यू एम आई, तो आपका उसमें चार गो रेजिस्टेंस देके LT का कनेक्शन किया जाता है। दोस्तों, ये हमारा थर्मल ओवरलोड रिले का सिंबल है। LT में आपका दो गो थर्मल ओवरलोड रिले रहता है। ये हमारा लिमिट स्विच का सिंबल है, जो मैं न्यूट्रल से काट करके बनाया हूँ, मतलब न्यूट्रल सर्किट में आपका लिमिट का कनेक्शन किया हूँ। LT में ज़्यादातर आपका लिमिट का कनेक्शन न्यूट्रल से ही रहता है। रिवर्स साइड का, ये हमारा फॉरवर्ड साइड का है, ये ब्रेक का कॉन्टेक्टर है। ये हमारा ऑन डिले टाइमर का है और रेजिस्टेंस वन है, और ये टाइमर टू का सिंबल है, ऑन डिले टाइमर का सिंबल है। दोस्तों, उसके साथ हमारा रेजिस्टेंस टू भी है, रेजिस्टेंस थ्री भी है और ऑन डिले टाइमर का सिंबल है। सबसे पहले हम लोग न्यूट्रल का कनेक्शन किस तरह करना है वो जानेंगे। 110 वोल्ट सप्लाई हमारा प्रोडक्टिव पैनल से आया, आने के बाद सबसे पहले एमसीबी में आया।
एमसीबी में आने के बाद आपका जो लिमिट स्विच है, लिमिट स्विच में आया। लिमिट स्विच में आने के बाद आपका जो हमारा रिवर्स और फॉरवर्ड कॉन्टेक्टर है, तो रिवर्स और फॉरवर्ड कॉन्टेक्टर में आपका न्यूट्रल देना पड़ता है। जो हमारा ए टू है, ए टू में आपका न्यूट्रल का कनेक्शन करना पड़ता है। तो हमारा न्यूट्रल सप्लाई आया, तो लिमिट स्विच में हम लोग जानते हैं कि दो गो किट रहता है, दोनों किट आपका एनसी बना हुआ रहता है। ये दोस्तों किस तरह काम करता है, न्यूट्रल सप्लाई हमारा सबसे पहले लिमिट स्विच में आया और लिमिट स्विच आपका एनसी बना हुआ रहता है। एक रिवर्स साइड के लिए काम करता है, एक फॉरवर्ड साइड के लिए काम करता है। जो हमारा लीवर टाइप लिमिट स्विच है, लीवर टाइप लिमिट स्विच आपका एलटी में लगा हुआ रहता है। लिमिट स्विच बहुत तरह का होता है, इसका भी मैं वीडियो बनाया हूँ, अगर आप वीडियो नहीं देखे हैं तो वीडियो देख लीजिएगा। एलटी में आपका लीवर टाइप लिमिट स्विच लगता है और लिमिट स्विच में आपका दो गो किट रहता है। दोनों किट हमारा जब तक एनसी बना रहेगा तब तक हमारा न्यूट्रल सप्लाई रिवर्स और फॉरवर्ड कॉन्टेक्टर को मिलेगा। आपका लिमिट कट जाएगा, मतलब ये लिमिट जब हमारा एनसी अभी है एनओ हो जाएगा। अगर रिवर्स साइड का एनओ होगा तो रिवर्स साइड बंद होगा, फॉरवर्ड साइड का एनओ होगा तो फॉरवर्ड साइड बंद होगा। तो दोस्तों ये हो गया हमारा लीवर टाइप लिमिट स्विच का कनेक्शन और जो हमारा पावर कॉन्टेक्टर है रिवर्स और फॉरवर्ड इसका कनेक्शन। बाकी जो भी है दोस्तों, जैसे ब्रेक के लिए है, टाइमर के लिए है, रेजिस्टेंस वन टू थ्री है और टाइमर टू थ्री है, ये सब में जो हमारा ए टू पॉइंट है, चाहे कॉन्टेक्टर का बोलिए या टाइमर का बोलिए, ए टू पॉइंट में हम लोगों को न्यूट्रल सप्लाई देना पड़ता है। और इसी तरह दोस्तों न्यूट्रल का कनेक्शन दिया हुआ रहता है ईओटी ओवरहेड क्रेन में, जो हम लोगों का LT panel है। दोस्तों ये हो गया हमारा न्यूट्रल का कनेक्शन। अभी फेज के कनेक्शन के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों फेज सप्लाई हमारा सबसे पहले एमसीबी में आया और एमसीबी में आने के बाद आपका थर्मल ओवरलोड रिले में आया। थर्मल ओवरलोड रिले का किस में आया, 95 और 96 में आया। तो थर्मल ओवरलोड रिले जब तक हमारा एनसी बना रहेगा तभी तक हमारा सप्लाई आएगा। ये एनओ हो जाएगा तब आपका सप्लाई यहीं पे बंद हो जाएगा। जो हम लोगों का LT panel रहता है, LT panel में आपका दो गो थर्मल ओवरलोड रिले रहता है, क्योंकि आपका ईओटी ओवरहेड क्रेन में एलटी में आपका दो मोटर रहता है, इसीलिए दो मोटर के लिए दो गो थर्मल ओवरलोड रिले रहता है। और इसका कनेक्शन मैं जिस तरह आपको बता रहा हूँ इसी तरह दिया हुआ रहता है। पहले एक नंबर थर्मल ओवरलोड रिले में आता है फेज सप्लाई, उसके बाद दूसरा थर्मल ओवरलोड रिले में फेज सप्लाई आता है और आने के बाद आपका मास्टर कंट्रोलर जो रहता है, मास्टर कंट्रोलर में फेज सप्लाई आ जाता है। ओवरलोड रिले हमारा किस तरह काम करता है, जब तक एनसी बना रहेगा तब तक आपका मास्टर कंट्रोल में सप्लाई आएगा और जब एनओ हो जाएगा तो मास्टर कंट्रोलर का सप्लाई आपका बंद हो जाएगा। तो दोस्तों मास्टर कंट्रोलर में सप्लाई मेरा आ गया। आने के बाद जब हम साइड चलाएंगे तब हमारा क्या होगा, जो हमारा रिवर्स साइड का मास्टर कंट्रोलर का किट है अभी तो ये एनओ है, जब हम एक नंबर में लगाएंगे तब हमारा ये एनसी बनेगा। जब हमारा ये रिवर्स वाला मास्टर कंट्रोलर का किट एनसी बनेगा तब हमारा फेज सप्लाई आगे आएगा। आगे आने के बाद आपका जो ये फॉरवर्ड का कॉन्टैक्टर है, फॉरवर्ड कॉन्टैक्टर का जो एनसी पॉइंट है, एनसी पॉइंट में आएगा। एनसी पॉइंट से आने के बाद आपका रिवर्स वाला कॉन्टैक्टर पकड़ेगा। दोस्तों जब आपका रिवर्स साइड चलेगा तब आपका फॉरवर्ड साइड नहीं चलेगा, जब फॉरवर्ड साइड नहीं चलेगा तब आपका रिवर्स साइड चलेगा। इसी तरह इंटरलॉक इसमें दिया हुआ रहता है कि जब हमारा रिवर्स साइड चलेगा तब फॉरवर्ड साइड नहीं चलेगा, जब फॉरवर्ड साइड चलेगा तब रिवर्स साइड नहीं चलेगा। और दोनों जो पावर कॉन्टैक्टर है ये दोनों का आपका एनसी यूज किया जाता है इंटरलॉक देने के लिए कि एक साथ हमारा दोनों कॉन्टैक्टर ऑन ना हो जाए। एक साथ दोनों कॉन्टैक्टर ऑन हो जाएगा तो जो मैं पावर का कनेक्शन बनाऊंगा उस टाइम आप लोगों को बताऊंगा कि एक साथ दोनों कॉन्टैक्टर ऑन होगा तो आपका क्या क्या प्रॉब्लम होता है। फॉरवर्ड का किट जब एनसी बनेगा तब आपका रिवर्स का एनसी में आएगा और रिवर्स का एनसी में आने के बाद आपका फॉरवर्ड का कॉन्टैक्टर पकड़ेगा। तो दोस्तों जब हमारा थर्मल ओवरलोड रिले ट्रिप हो जाएगा तब हमारा पूरा पैनल का कंट्रोल सप्लाई बंद हो जाएगा। हमारा रिवर्स और फॉरवर्ड कॉन्टैक्टर तो ऑन हो गया, तो मास्टर कंट्रोलर में और एक किट रहता है ब्रेक थायरेस्टर के लिए। जब हमारा मोटर पिकअप होता है या मोटर जब घूमता है उस टाइम क्या क्या होता है दोस्तों, मोटर को रोकने के लिए जैसे हम लोग गाड़ी में साइकिल में ब्रेक लगाते हैं उसी तरह ईओटी ओवरहेड क्रेन पे भी एक ब्रेक थायरेस्टर रहता है। उसमें जब थ्री फेज सप्लाई देते हैं तब वो काम करता है, जब थ्री फेज सप्लाई नहीं जाएगा तो वो काम नहीं करता है। तो ये जो मास्टर कंट्रोलर का किट है इसका देखिए सिंबल जो है, ये सिंबल देख के भी कुछ समझना पड़ता है कि मास्टर कंट्रोलर का कनेक्शन हमको किस तरह करना है। ये सिंबल का मतलब दोस्तों हो गया कि हमारा ये रिवर्स साइड पे भी काम करेगा और फॉरवर्ड साइड पे भी काम करेगा। तो दोस्तों ये किस तरह काम करता है, जब हम रिवर्स साइड चलाएंगे तब रिवर्स साइड का किट एनसी होगा और ब्रेक का भी किट एनसी होगा, दोनों किट हमारा एक साथ ऑपरेट होता है। रिवर्स साइड जब चला रहे तो हमारा दोनों किट ऑपरेट होगा, तब क्या होगा, रिवर्स का कॉन्टैक्टर पकड़ेगा और ब्रेक का कॉन्टैक्टर पकड़ेगा। और जब हम फॉरवर्ड साइड चलाएंगे तो फॉरवर्ड साइड पे भी आपका ब्रेक के लिए जो पावर कॉन्टैक्टर है ये ऑन होगा और इसके साथ आपका फॉरवर्ड का भी कॉन्टैक्टर ऑन होगा। रिवर्स और फॉरवर्ड दोनों में से आप एक नंबर में चाहे रिवर्स में चलाइए या फॉरवर्ड में चलाइए, आपका ब्रेक के लिए जो कॉन्टैक्टर है ये ऑन होगा ही होगा। ये ऑन होगा तब आपका गाड़ी मतलब eot overhead crane रनिंग होगा। अगर ये ब्रेक का कॉन्टैक्टर आपका ऑन नहीं होगा तो आपका गाड़ी नहीं चलेगा। तो जब क्या होता है दोस्तों, कोई कोई क्रेन में ये जो ब्रेक का कॉन्टैक्टर नहीं रहता है तो इसका जो कनेक्शन है टाइमर का, इसका रिवर्स फॉरवर्ड का एनओ से दे दिया जाता है। इसके लिए भी मैं वीडियो बनाया हूँ, अगर आप वीडियो नहीं देखे हैं तो आप वीडियो देख लीजिएगा, आपको पूरा क्लियर समझ में आ जाएगा। जब ब्रेक का कॉन्टेक्टर पकड़ेगा तो ब्रेक का कॉन्टेक्टर का जो एनओ पॉइंट है, एनओ पॉइंट जब हमारा ये ब्रेक का कॉन्टेक्टर ऑन हो जाएगा तब हमारा ये जो एनओ पॉइंट है ये एनसी बन जाएगा। जब ये एनसी बनेगा तब हमारा टाइमर वन ऑन हो जाएगा। ये ऑन डिले टाइमर है, जितना सेकंड में आप सेट कीजिएगा उतना सेकंड के बाद ही ये काम करता है। मतलब ये किस तरह काम करता है, ये ऑन डिले टाइमर है। अगर आपको ये दो सेकंड में सेटिंग कर दीजिएगा तो दो सेकंड के बाद ही ये जो एनओ पॉइंट है एनसी होगा। अगर आप दस सेकंड में कर दीजिएगा तो दस सेकंड के बाद ही ये एनसी बनेगा। तो जिस हिसाब से ज़रूरत पड़ता है उस हिसाब से आपका ऑन डिले टाइमर को सेट करना पड़ता है। तो रेजिस्टेंस किस तरह काम करता है, जब हमारा टाइमर वन ऑन होगा तब क्या होता है दोस्तों, तब हमारा जब फॉरवर्ड साइड चलाइए या रिवर्स साइड चलाइए, उसके साथ जब फॉरवर्ड साइड चला रहे तो एक नंबर में आपका फॉरवर्ड का किट पकड़ा और आपका ब्रेक का कॉन्टेक्टर का किट पकड़ा, तो दोनों किट हमारा एनसी हो गया। एनसी होने के बाद आपका जब आप दो नंबर में लगाइएगा मास्टर कंट्रोलर में, तब आपका रेजिस्टेंस वन पकड़ेगा, मतलब रेजिस्टेंस का जो किट है ये हमारा एनसी होगा। जब ये एनसी होगा तब आपका टाइमर में सप्लाई आ जाएगा, टाइमर का एनओ पॉइंट में सप्लाई आएगा। जितना सेकंड में आप टाइमर को सेट कीजिएगा उतना सेकंड के बाद ये टाइमर आपका एनसी बनेगा। जब ये टाइमर आपका एनसी होगा तब हमारा सप्लाई आ जाएगा रेजिस्टेंस वन कॉन्टेक्टर में। एलटी में दोस्तों क्या होता है, एक साथ में दो दो को कॉन्टेक्टर लगता है, इसलिए लगता है कि हमारा एलटी में दो मोटर होता है, इसीलिए रेजिस्टेंस वन के लिए दो कॉन्टेक्टर लगता है। मैं दोनों कॉन्टेक्टर का कनेक्शन बनाया हूँ। और दोस्तों क्या होता है, जैसे हमारे ये दोनों कॉन्टेक्टर ऑन हो गया, अब क्या होता है कि ये दोनों कॉन्टेक्टर में से कोई एक कॉन्टेक्टर का आपका एनओ पॉइंट यूज होता है। जब ये दोनों कॉन्टेक्टर ऑन हो गया, इसमें से एक कॉन्टेक्टर का एनओ तो यूज किए, कॉन्टेक्टर आपका ऑन हुआ। ऑन होने के बाद ये जो रेजिस्टेंस वन है, रेजिस्टेंस वन कॉन्टेक्टर का जो एनओ पॉइंट है, एनओ पॉइंट एनसी बना, एनसी बनेगा तब आपका टाइमर टू पकड़ेगा। कोई कोई क्रेन में आपका दोनों एनओ दे के कनेक्शन हो जाता है, कोई कोई क्रेन में आपका सिंगल एनओ से ही काम हो जाता है। जैसे रेजिस्टेंस वन के लिए दो कॉन्टेक्टर है, इसमें से कोई एक कॉन्टेक्टर का एनओ को यहाँ पे दे दिया, एनओ दे के कनेक्शन कर दिया, उसके बाद हमारा टाइमर टू पकड़ लिया। जितना सारा लोकल क्रेन है उसमें आपको एक ही एनओ से कनेक्शन मिलेगा, लेकिन स्टैंडर्ड कंपनी के क्रेन में आपका दोनों एनओ को कॉमन करने के बाद ही कनेक्शन देता है टाइमर टू को। तो दोस्तों हमारा टाइमर टू ऑन हो गया। जब हमारा टाइमर टू ऑन हो गया तब हमारा जो मास्टर कंट्रोलर है उस टाइम क्या होता है दोस्तों, तीन नंबर में रहता है।
जब ये मास्टर कंट्रोलर का किट आपका एनसी बनेगा तब हमारा 110 वोल्ट सप्लाई आ जाएगा टाइमर का एनओ पॉइंट में। टाइमर का एनओ पॉइंट में आया, टाइमर का एनओ पॉइंट में आने के बाद ये टाइमर का जो एनओ पॉइंट है जितना सेकंड में आप सेट किए, सेट करने के बाद आपका ये एनसी हो जाएगा। मान लीजिए आप दो सेकंड में सेट किए, दो सेकंड के बाद एनसी होगा, तब हमारा रेजिस्टेंस टू पकड़ेगा। एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, तीनों स्टेप में दो गो मोटर है, इसीलिए सब में आपका डबल डबल कॉन्ट्रैक्टर रहता है। जब भी आपका ये टाइमर एनसी होगा तो एक साथ आपका दो कॉन्ट्रैक्टर पकड़ेगा दोनों मोटर के लिए। दो नंबर रेजिस्टेंस ऑन होगा, उसका जो एनओ पॉइंट है ये हमारा एनसी बनेगा। जब ये एनसी बनेगा तब हमारा टाइमर थ्री पकड़ेगा, और जब हमारा टाइमर थ्री पकड़ेगा तब आपका क्या होगा, ये टाइमर थ्री में जो आप टाइम सेट करके रखे हैं, टाइम के बाद ही ये क्या होगा, ये आपका रेजिस्टेंस थ्री कॉन्ट्रैक्टर को पकड़ाएगा। किस तरह पकड़ाएगा, जब हम मास्टर कंट्रोल को चार नंबर में लगाएंगे तब हमारा मास्टर कंट्रोलर का किट एनसी बनेगा, और एनसी बनने के बाद 110 वोल्ट सप्लाई हमारा टाइमर में आएगा, टाइमर का एनओ पॉइंट में। और टाइमर का एनओ पॉइंट जब 0.2 सेकंड में अगर आप सेट करके रखे हैं तो 0.2 सेकंड के बाद ये एनसी हो जाएगा, क्योंकि ये ऑन डिले टाइमर है। ये एनसी बनेगा तो आपका रेजिस्टेंस तीन नंबर का कॉन्टैक्टर पकड़ लेगा। दोस्तों आज के video के लिए इतना ही। अगर आपको video अच्छा लगा है तो कमेंट करके हमको ज़रूर बताइएगा। दोस्तों आपका नेगेटिव व्यू रहे या पॉजिटिव व्यू रहे, कमेंट करके हमको ज़रूर बताइएगा। चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, नहीं सब्सक्राइब कीजिएगा आपका बात है। अगर आपको video अच्छा लगेगा तो ज़रूर चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा। तो आज के video के लिए इतना ही। नमस्कार, thank you.